हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आपका टीचर, आपका दोस्त, आपके physics का हमसफर जगजोत सर, और आज हम लोग करने वाले हैं वन शॉट में unit dimension and errors. So students, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें मैं एक्सपेक्ट करता हूं आपके एग्जाम में दो या तीन क्वेश्चंस भी आ सकते हैं और इजी क्वेश्चन है, तो ये एकदम सोने पे सुहागा, एकदम बोनस चैप्टर है। हम लोगों को ये चैप्टर अच्छे से करना है। मैं आप लोगों को आज मदद करूंगा इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स समझाने में, इंपॉर्टेंट चीजें कवर करने में और इंपॉर्टेंट रिलेशन को आपके सामने रख दूंगा मैं, ठीक है ना। सो स्टार्ट करते हैं बिना वक्त को बर्बाद किए, क्योंकि अब हमारे पास वक्त कम है, एग्जाम आने वाला है, ठीक है। सबसे पहले सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज की बात करें, length, mass, time, electric current, temperature, amount of substance और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ये सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज है। इसके अलावा जितनी Physical quantities जैसे वेलोसिटी, फोर्स, डेंसिटी, जो भी आप सुनते हो वो इनके कॉम्बिनेशन से आती है। इवन अगर आप चार्ज की बात करो वो भी फंडामेंटल नहीं है, वो करंट इनटू टाइम को मल्टीप्लाई करके आती है। ये इनकी यूनिट है metre, KG, second, ampere, kelvin, mole and candela. इनको हम बोलेंगे एसआई UNITS. ये हमारी एसआई UNITS हैं और सिंबल इनके दिए गए हैं। अगर आप इसकी DIMENSIONS की बात करोगे तो हमें कुछ dimension स्क्वायर ब्रैकेट्स में याद रखनी है। लेंथ के लिए हम एल यूज करेंगे, मास के लिए कैपिटल एम, स्क्वायर ही ब्रैकेट में हम टाइम के लिए टी और इलेक्ट्रिक करंट के लिए कैपिटल ए यूज कर सकते हैं, टेम्परेचर के लिए हम के यूज कर सकते हैं और कभी-कभी थीटा भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो इन्हीं के कॉम्बिनेशन से हम बाकी सारी चीजों को भी आराम से पढ़ सकते हैं। सो, इसके अलावा हमारे पास जो UNITS है वो एंगल भी है। एंगल को भी मेजर करने के लिए एक और सिस्टम बनाया गया है। मैथमेटिक्स में आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, याद है आप लोगों को, वहां पढ़ाया जाता था एक सर्कल में ये रेडियस है, यहां जो एंगल है ये थीटा है और इसको आप बोलते थे अपनी आर्क। याद है आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, arc is equals to R into theta, ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, या थीटा आर्क अपॉन रेडियस, ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा। Theta is nothing but arc divided by radius. So आप देख सकते हो यहां दोनों की dimension कट जाएगी, कोई dimension नहीं बचेगी, पर आप इसको मैथ्स में रेडियंस बोलती हो। आपको दिख रहा है कोई यूनिट नहीं है, पर फिर भी आप इसको रेडियंस बोलते हो, वैसे ये डायमेंशनलेस है, राइट। और आप लोगों को पता होता है दैट 180 डिग्रीज, 180 डिग्रीज में हम लिखते हैं पाई रेडियन, है ना, यानी कि 90 डिग्रीज में कितने हो जाएंगे, पाई बाय टू, हाफ कर दिया दोनों साइड, है ना, पाई बाय टू रेडियंस हो जाएंगे। या फिर आप डायरेक्टली लिख सकते हो 1 डिग्री हो जाएगा पाई बाय 180 रेडियंस। तो ये इंटर कन्वर्जन आपको याद रखना है, ठीक है ना, ये इंटर कन्वर्जन आप याद रख सकते हो। इसके अलावा डिग्रीज को और छोटे पार्ट्स में तोड़ सकते हो, इसको कहते हैं मिनट्स। और छोटे पार्ट्स में आप तोड़ सकते हो, इसको बोल सकते हैं मिनट्स। तो 1 डिग्री 60 मिनट्स होते हैं और 1 डिग्री में इतने रेडियंस होते हैं। ये पाई बाय 180 करके आपने जो भी निकाला है ये वहीं से आया।
इसके अलावा आप वन मिनट की बात करो तो वन मिनट को भी आप रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हो, आप डायरेक्टली कन्वर्जन देख सकते हो, वो ये है वन मिनट का रेडियंस में डायरेक्ट रिलेशन। कभी-कभी एग्जाम में आप लोगों को ये डायरेक्टली यूज करना होता है, कई बार एग्जाम में दिया भी होता है। इसके अलावा एक मिनट को हम सिक्सटी सेकेंड्स में डिवाइड कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं वन मिनट सिक्सटी सेकेंड्स। यहां जो ये है ये सेकेंड्स के लिए है, जैसे टाइम में होता है ना वैसे ही एंगल्स में भी होता है, सिक्सटी टाइम्स। तो आप देख सकते हो छह साठ छोटे छोटे डिविजन्स में डिवाइड किया तो ये आ गया आपका ten to the power minus four radian. अगर आप वन सेकेंड्स में निकालना चाहते हो तो फर्दर आप इस क्वांटिटी को सिक्सटी से डिवाइड करोगे तो ये रिलेशन आएगा। तो मेरे हिसाब से आपको ये रिलेशन, ये वाला रिलेशन याद रखना चाहिए कि वन सेकेंड्स में कितने रेडियंस है, इसी के साथ साथ वन मिनट में कितने रेडियंस है। इसलिए याद रखना है क्योंकि हम लोगों के syllabus में पैरालेक्स एंगल वाला क्वेश्चन है। बेसिकली पैरालेक्स मेथड कह सकते हो, not parallax angle but parallax method अगर आप बोलो इट वुड बी बेटर, जहां आप लोगों को ये फॉर्मूला यूज करना होता है theta is equals to arc upon radius, है ना। ऐसे आप लोगों को बोल देता है, आपको डिफरेंट लोकेशंस दे देता है और आप लोगों को बोल देता है कि भैया कि मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है और यहां से दो लोकेशन से आप इसको ऑब्जर्व कर रहे हो, तो ये आपका क्या बन जाता है रेडियस, है ना, और दो लोकेशन को आप बोल देते हो आर्क, तो यहां से आपको ये थीटा, तो आप यहां से आर निकाल सकते हो क्योंकि यहां से यहां से ये एंगल हो गया हमारा थीटा, तो आप थीटा को लिख सकते हो आर्क डिवाइडेड बाय रेडियस। तो अगर आप यहां से रेडियस निकालना चाहते हो तो आर्क डिवाइडेड बाय थीटा कर सकते हो, बट यहाँ थीटा हमें रेडियंस में डालना होता है। तो पैरालेक्स मेथड वाले आपने क्वेश्चन देखे होंगे, वहां हमें छोटे-छोटे एंगल्स दिए होते हैं। इवन जो, अ, टेलीस्कोप्स में एंगल्स होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं। जब हम टेलीस्कोप से हम, अ, बाहर की स्पेस की चीजों का ऑब्जर्वेशन करते हैं वो एंगल बहुत छोटे होते हैं। तो सारे एंगल्स आपको रेडियंस में पता होने चाहिए ताकि कैलकुलेशन जल्दी हो, ठीक है ना। कैलकुलेशन को छोटा करने के लिए हम इसको याद कर सकते हैं। अगली चीज अगर मैं आप लोगों के सामने ध्यान से देखूं तो यहां मैंने कुछ UNITS के बारे में बताया, कुछ रेंज ऑफ लेंथ, जैसे कि एफ एम फर्मी, आप देख सकते हो यहां न्यूक्लियस का जो साइज होता है वो इस रेंज में होता है, तो न्यूक्लियस की जो रेंज है वो ये है। अगर न्यूक्लियस के साइज की बात करें तो वो ये है। इसके बाद एटम के साइज की कुछ रेंज है एंगस्ट्रॉम, लाइट की आप देखते हो वेवलेंथ भी एंगस्ट्रॉम में होती है, तो ये भी आपकी लेंथ की यूनिट है। इसके बाद एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट एक बड़ी यूनिट है। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का मतलब होता है जो एवरेज डिस्टेंस सन से अर्थ की तरफ है, मतलब सन और अर्थ के बीच का एवरेज डिस्टेंस, उसको आप लोग क्या करते हो, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोलते हो। और इसको निकालने का एक तरीका यह भी है कि सनलाइट को अर्थ तक आने में जो टाइम लगता है उससे स्पीड ऑफ लाइट को मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है ना। सो आप लोगों के लिए कमेंट्स में ये क्वेश्चन है, आप मुझे बताओगे सेशन के बाद कितना टाइम लगता है सन की लाइट को अर्थ तक पहुंचने में, ताकि आप एस्ट्रोनॉमिकल UNITS कैलकुलेट कर सको। स्पीड ऑफ लाइट आपको पता है three into ten to the power eight metre per second है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, इसको हम लिख सकते हैं 1.496 into ten to the power 11 metre. इसके अलावा लाइट ईयर, लाइट ईयर का मतलब क्या है? इसको हम लाइट ईयर का मतलब है जो डिस्टेंस ट्रेवल करती है लाइट एक साल में, है ना। तो speed of light multiply by the time in one year, seconds में उन टाइम को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो ये अराउंड 3.08 into ten raise to the power, sorry, three into ten raise to the power eight multiply by ये करोगे तो आएगा 9.46। तो ये आपका टोटल डिस्टेंस आएगा वन लाइट ईयर में, है ना। ये डिस्टेंस आपका वन लाइट ईयर में आता है। इसके बाद अगर बात करो पार्सेक, एक और फर्दर बड़ी यूनिट है। पार्सेक क्या होता है? It is a distance at which average radius of earth orbits subtends an angle of one arc second, जहां अर्थ का रेडियस वन आर्क सेकंड का एंगल बनाए। ये जैसे हमारा सन है तो आपको पता है अर्थ इस तरीके से रिवॉल्व करती है, तो सन से लेके अर्थ तक का एक डिस्टेंस होता है जिसको आप एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट भी कहते हो। तो ये जो एंगल यहाँ सबटेंड करेगी, हम इसकी बात कर रहे हैं, इसको हम वन सेकेंड ले रहे हैं। ऐसे केस में जो आपका रेडियस आएगा वो आप कैलकुलेट करोगे तो यहां से हम लोगों को क्या मिलेगा, पार्सेक मिलेगा। तो आप यहाँ formula theta is equals to arc upon radius use करके निकालते हो, बट अभी हमें कैलकुलेशन नहीं करनी, हमें इन क्वांटिटीज को थोड़ा सा याद रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अगर हमें ये डायरेक्टली याद रहेंगे एग्जाम से पहले तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, ठीक है ना। अर्थ की ऑर्बिट का मतलब जो सन के अराउंड वो ऑर्बिटिंग कर रही है ये है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। स्मॉलर UNITS मैंने बताया था मिनट्स और सेकंड्स, एक बार मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं, याद रखना one degree is equals to sixty minutes और one minute is equals to sixty seconds, ये याद रखना। और इनका रेडियंस में क्या कन्वर्जन है मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिखवाया है। सो अगेन आप लोग इनको रेडियन में कन्वर्ट करके याद करके मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में क्या आपने याद कर लिए हैं, ये जरूरी है, इससे आप लोगों के कैलकुलेशन का टाइम बचेगा एग्जाम में, ठीक है। अगली बात DIMENSIONS की अगर बात करूं तो कुछ क्वांटिटीज है जिनकी dimension मुझे पता होनी चाहिए, तो मैं इनके बारे में अगर ध्यान से देखूं, यहां पहले ही लिख देता हूं, आप लोगों को मेरे साथ फिल कराना है ये चार्ट। एक्सेलरेशन, इसकी यूनिट आप जानते हो क्या होती है, याद करो, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और इसकी dimension क्या होगी? अगर आप इसकी यूनिट की बात कर रहे हो मीटर पर सेकंड स्क्वायर है तो dimension क्या होगी, मीटर की जगह आप डाल सकते हो एल और यहां आ जाता है टी माइनस टू, तो इसकी dimension हो जाएगी एल टी माइनस टू। उसी तरीके से फोर्स, फोर्स की आपको पता है यूनिट होती है न्यूटन, आप इसको केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर कहते हो, और यहां से ये होता है M L T minus two, mass into acceleration भी आप इसको कह सकते हो। अगला बताओ प्रेशर, प्रेशर क्या है अगर आप ध्यान से देखोगे, प्रेशर है हमारा फोर्स पर यूनिट एरिया, है ना, फोर्स पर यूनिट एरिया। तो अगर आप इसकी UNITS की बात करोगे तो आ जाएगा केजी मीटर per second square divided by metre square, यानी कि आप इसको क्या लिख सकते हो, यहां से आप लिख सकते हो M L minus one T minus two, यानी कि एक एल स्क्वायर से आप इसको डिवाइड कर दोगे, एरिया की dimension एल स्क्वायर है। वर्क की क्या dimension होती है, अगर आप ध्यान से देखो, वर्क, वर्क एनर्जी है, है ना, और इसकी क्या dimension हो सकती है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। फॉर्मूला सोचो, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट इसका फॉर्मूला होता है। तो आप फोर्स में किसकी dimension मल्टीप्लाई करोगे, यूनिट तो इसकी जूल होती है ना, सही, तो आपका हो गया यहां से एमएलटी में एल मल्टीप्लाई कर दो, M L square T minus two. ये डायरेक्ट याद होनी चाहिए, इसलिए मैं इनको यहां करवा रहा हूं। काइनेटिक एनर्जी, ये भी वर्क डन जैसा है, सेम होगा, जूल और क्या लिखोगे, M L square T minus two. इसके अलावा पोटेंशियल एनर्जी की अगर बात करूं तो ये भी जूल, यहां भी क्या लिखोगे, M L square T minus two. इसके अलावा और कौन सी बताओ, हीट एनर्जी। अब भाई जहां जहां एनर्जी लिखा है ये सब एक ही चीज है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये सारी एनर्जी एक ही है, एक्सेप्ट सरफेस एनर्जी लिखा हो वो अलग हो जाता है, उसकी यूनिट न्यूटन पर मीटर वाली होती है। सरफेस एनर्जी, सरफेस टेंशन याद होगा आपको, ठीक है, सो उसकी यूनिट अलग हो जाती है, बाकी सबकी ऐसी रहती है। अब यहां मैंने आप लोगों के लिए चार्ट पूरा फिल कर दिया है, ये चार्ट जस्ट मैंने फिल किया है, ये आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए, जब आपको फाइल मिलेगी इसको दोबारा से लिखना और पूरा से फिल करना, ये होमवर्क में अभी मैंने पूरा फिल किया आप लोगों के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ ऐसी क्वांटिटीज जिनकी dimension सेम है, ऐसी क्वेश्चंस बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीटेशन पे रहते हैं। सो मैंने यहाँ पूरा चार्ट आप लोगों के लिए तैयार किया है जहां आप लोगों को वो क्वांटिटी एक साथ मिल जाएंगी जिनकी dimension सेम है, जैसे कि M zero L zero T minus one, मतलब वन बाय टाइम पीरियड वाली फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी और हमारी वेलोसिटी ग्रेडियंट, डिके कांस्टेंट, इन सभी की dimension एक जैसी है। और एक जैसी dimension वाली और भी क्वांटिटी मैंने यहाँ रख दी है, जैसे जिसकी dimension M L square T minus two, वो आप देख सकते हो इसमें सारे एनर्जी वाली चीजें हैं। एक जगह यहाँ टॉर्क भी आ रहा है, मोमेंट ऑफ फोर्स या फिर टॉर्क भी आ रहा है। उसके अलावा next pressure, Young's modulus, bulk modulus, इन सबकी एक जैसी है, मोमेंटम इंपल्स की एक जैसी है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी या ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी बोलो, एक जैसी dimension है। Thrust, force, weight, energy gradient, ये सब क्वांटिटी एक जैसी है। एंगुलर मोमेंटम, प्लैंक्स कांस्टेंट, इन दोनों की dimension सेम है। इनके ऊपर तो बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है। सरफेस टेंशन, सरफेस एनर्जी, इनकी dimension आप देख सकते हो। ये एनर्जी लिखा जरूर हुआ है बट ये एनर्जी नहीं होता, ठीक है ना। और ऐसी कोई क्वांटिटी है, स्ट्रेन, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डायमेंशनलेस क्वांटिटीज लिखी गई हैं। Relative density, angle, solid angle, distance, gradient, relative permittivity, relative permeability, तो ये क्वांटिटी डायमेंशनलेस है। Latent heat and gravitational potential की dimension ये है। Thermal capacity, gas constant, Boltz constant, Boltzmann constant, entropy, इन सब की dimension ये है। यहाँ थीटा टेम्परेचर के लिए यूज किया गया, यहाँ जो मैं थीटा यूज कर रहा हूं वो टेम्परेचर के लिए कर रहा हूं। तो ये फाइल आप लोगों को मिल जाएगी, इसको बड़े अच्छे से आप लिख लेना।
ठीक है ना। एप्लीकेशंस जो आप UNITS वाला और dimension वाला जो भी हम चैप्टर पढ़ते हैं, इसकी बहुत सारी एप्लीकेशन है। सबसे पहले आप लोगों ने ये एप्लीकेशन पढ़ी होगी जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ऐसी क्वांटिटी की हम dimension निकाल सकते हैं जिसकी हमें नहीं पता, फॉर्मूला निकाल सकते हैं, ये सब चीजें हम कर सकते हैं। मान लो हमें टाइम पीरियड का फॉर्मूला नहीं पता तो हम वो निकाल सकते हैं। बस हमें चाहिए that time period is proportional to length, time period is proportional to mass, time period is proportional to g. तो हम यहां से एक फॉर्मूला लिख सकते हैं, T is equals to K L की पावर ए, जी की पावर बी, एम की पावर सी। तो इसका मतलब जो इसका पहला एप्लीकेशन है वो यही है कि हम अननोन क्वांटिटी की फॉर्मूला निकाल सकते हैं। यहां से हम फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं, बट नॉट एग्जैक्ट। यहां फॉर्मूला डिराइव तो हो जाता है बट हर बार सही हो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है ना। तो फॉर्मूला डिराइव कर लेते हैं। यहां से हम टाइम पीरियड का क्या फॉर्मूला ला सकते हैं, यहां से एबीसी की वैल्यू डायमेंशनली कंपेयर करके हमें जो फॉर्मूला मिल जाता है वो मिल जाता है root L by G times K. पर हम यहां से कांस्टेंट नहीं निकाल सकते, हमें यह भी याद रखना है। तो इसका मतलब है यहां से जो इसकी एप्लीकेशन है वो ये है, पहली एप्लीकेशन ये है कि यहां से आप किसी का फॉर्मूला कैलकुलेट कर सकते हो, तो फॉर्मूला डिराइव कर सकते हो, बट हर बार सही आए फॉर्मूला वो नहीं है, क्योंकि जो कांस्टेंट है वो हम नहीं निकाल पाएंगे और आने के बाद भी एग्जैक्ट फॉर्मूला ये होगा हम इस पर श्योर नहीं है, बट कई जगह ये मेथड बिल्कुल काम कर जाता है, ठीक है ना। सो ये इसका एप्लीकेशन हो गया। दूसरा, हम लोग ये चेक कर सकते हैं गिवन इक्वेशन करेक्ट है या नहीं है। हम ये चेक कर सकते हैं वो डायमेंशनली करेक्ट है या नहीं है, जो भी हमें इक्वेशन दे रखी है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ध्यान से देखूं v is equals to U T plus half A T square, अगर मान लो कुछ ऐसा दे दे तो आप चेक कर सकते हो ये डायमेंशनली ठीक है या नहीं। यहाँ वेलोसिटी है, यहाँ वेलोसिटी इंटू टाइम है, यहाँ एक्सेलरेशन इंटू टाइम स्क्वायर है, तो आप कहोगे सर ये तो डायमेंशनली करेक्ट नहीं है। तो आप लोग ये चेक कर सकते हो whether given equation is dimensionally correct और या नहीं। अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट नहीं है तो वो इक्वेशन गलत है। डायमेंशनल करेक्टनेस हम चेक कर सकते हैं इस मेथड से, ठीक है ना। सो हमें याद रखना है कि कोई चीज डायमेंशनली करेक्ट है या नहीं है, वो इस मेथड से आप लोगों को पता चल जाता है। कई बार आप लोगों के एग्जाम्स में क्वेश्चन दिया होता है, जैसे मान लो प्रेशर निकालना है और चार ऑप्शंस दिए हैं, तो हम dimension मेथड से भी चेक कर लेते हैं, dimension चेक कर लेते हैं जो हमसे पूछा गया और ऑप्शंस की dimension मैच कर रही है या नहीं। सो इस मेथड से अगर आपकी इक्वेशन डायमेंशनली इनकरेक्ट है तो इक्वेशन गलत है, बट अगर इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है इसका मतलब कभी भी ये नहीं होता कि वो इक्वेशन ठीक है, ये भी याद रखना, ठीक है ना। डायमेंशनली इनकरेक्ट हमेशा इनकरेक्ट, बट डायमेंशनली करेक्ट हमेशा करेक्ट होगी ऐसा जरूरी नहीं है। ओके, नेक्स्ट चीज है errors के बारे में। errors से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ जाते हैं। सबसे पहला होता है एब्सोल्यूट एरर। एब्सोल्यूट एरर का मतलब क्या है, जरा इसके फॉर्मूले पे एक बार नजर डालेंगे।
एब्सोल्यूट एरर है कि भाई सीधी सी बात है, अगर आपको कोई क्वांटिटी दे रखी है and individual measure quantity is known as the error of the measurement. Individual quantity में जो भी एरर आएगा उसको हम बोलते हैं एब्सोल्यूट एरर। कहने का मतलब है आपके पास बहुत सारी ऑब्जर्वेशन है, आपने ऑब्जर्वेशन ली A one, A two, A three, किसी चीज की ऑब्जर्वेशन ली आपने ए फोर, तो आपको पता है ये ऑब्जर्वेशन है और एक होगी ट्रू वैल्यू। एटी का मतलब मैं बोल देता हूं ट्रू वैल्यू। तो जो डिफरेंस आपका ट्रू वैल्यू और ऑब्जर्व वैल्यू में होगा, ट्रू वैल्यू और ऑब्जर्व वैल्यू में जो डिफरेंस होगा A T minus A one या फिर A T minus A two, इसको हम बोलते हैं absolute error in a physical quantity. फिर आप कहोगे सर अगर ट्रू वैल्यू नहीं पता तो आप इसका मीन लेते हो, और मीन लेने के लिए आप जानते हो क्या करते हो, A one plus A two plus A three and so on divided by क्या करोगे, जो भी नंबर ऑफ क्वांटिटीज है। तो आप मीन वैल्यू को ही ट्रू वैल्यू कहते हो। इस तरीके से आप एब्सोल्यूट एरर निकाल सकते हो। सो एब्सोल्यूट एरर पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। वो अलग बात है, जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो बाद में हम उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड ले लेते हैं, बट ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। सो यस, एब्सोल्यूट एरर निकालने के लिए हम लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन लेनी है, A one, A two, A three, A four जितनी भी ऑब्जर्वेशन है उसको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करना है, तो मेरी मीन वैल्यू आ जाएगी जिसको हम ट्रू वैल्यू कह देंगे। उसके बाद जो भी अगर मुझे एब्सोल्यूट एरर निकालना है तो मैं क्या करूंगा, अपनी ट्रू वैल्यू में से एन को माइनस कर दूंगा इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन को। अगर ये आपको क्लियरली नहीं नजर आ रहा तो मैं यहाँ लिख देता हूं, अगर मैं ए एन निकालना चाहता हूं तो मैं अपनी मीन वैल्यू से क्या माइनस करूंगा, अपनी जो भी मैंने मेजर्ड वैल्यू है, है ना। सो आप देख सकते हो इसको हम बोलेंगे अपना एब्सोल्यूट एरर। ये मेरी मीन वैल्यू हो गई और इसमें से मैंने इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन को माइनस कर दिया। सेकेंड थिंग इज कि अब अगर हमने एब्सोल्यूट निकाल लिया तो मीन एब्सोल्यूट एरर क्या होता है, जितने भी एब्सोल्यूट एरर लिए हैं इन सभी का मैग्नीट्यूड लो और डिवाइड करो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से। यानी कि आपने डेल्टा ए वन निकाला होगा, हो सकता है पॉजिटिव आए या नेगेटिव, आप उसको पॉजिटिव कर दो। अगर डेल्टा ए टू निकाला है वो भी पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है, आप उसको भी पॉजिटिव कर दो एंड सो ऑन, और डिवाइडेड बाय एन कर दो, मतलब एब्सोल्यूट errors का भी मीन ले लो, इसको बोलते हैं मीन एब्सोल्यूट एरर। ठीक है, नेक्स्ट इज रिलेटिव एरर और फ्रैक्शनल एरर। अगर आप रिलेटिव एरर निकाल रहे हो या फ्रैक्शनल एरर निकाल रहे हो तो आपको क्या करना है, आपने जो भी मीन एब्सोल्यूट एरर लिया है डिवाइडेड बाय आपको जो भी आपकी मीन वैल्यू आई थी या फिर ट्रू वैल्यू थी उससे डिवाइड करना है। तो mean absolute error divided by true value, this is known as fractional. अगर आप इसी में बोलो कि परसेंटेज क्या होगा तो बहुत सिंपल है, परसेंटेज एरर भी इसी से रिलेटेड है। परसेंटेज एरर में जस्ट आप लोगों को क्या करना है, जो भी आपका फ्रैक्शनल एरर है उसमें 100 से मल्टीप्लाई कर देना है, फ्रैक्शनल मल्टीप्लाई बाय 100 है ना, फ्रैक्शनल एरर आ गया, 100 का मल्टीप्लीकेशन कर दो, क्या आ जाएगा आपका परसेंटेज एरर। ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन एक एनसीईआरटी में पूरा एग्जांपल दिया है जहां उसने टाइम पीरियड लिया है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन लिया, उसमें सब कुछ कैलकुलेट करके दिया है। मैं आपको बिल्कुल कहूंगा, रिकमेंड करूंगा एनसीईआरटी का वो सॉल्ड एग्जांपल जरूर पढ़ना, अगर आपने पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहां से हम देख सकते हैं अब errors हमारे कुछ क्वांटिटीज में हो सकते हैं। जैसे कि अगर हम दो Physical quantities को ऐड कर रहे हैं तो errors का कॉम्बिनेशन हो जाता है, इस तरीके से कॉम्बिनेशन ऑफ errors हो गया। मान लो मैं अगर रेजिस्टेंस मेजर कर रहा हूं और मेरा एक रेजिस्टेंस आ गया लेट अस से 2 ओम और दूसरा रेजिस्टेंस आ गया मेरा 5 ओम, पर दोनों रेजिस्टेंस के मेजरमेंट में कुछ एरर है, तो जब मैं इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन निकालूंगा तो उसमें भी एरर आएगा। तो उसके लिए हमने यहाँ फॉर्मूला पढ़ा है, उनके एब्सोल्यूट errors भी ऐड हो जाते हैं, इंडिविजुअल ऑब्जर्वेशन के एब्सोल्यूट एरर उसमें क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं। चाहे क्वांटिटी सब्ट्रैक्शन में हो या एडिशन में, चाहे आप उनको ऐड कर रहे हो या सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, जरूरी नहीं है एडिशन हो, अगर आप उनको सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो भी उनके रिलेटिव एरर क्या होंगे, अगर आप x is equals to a minus b कर रहे हो तो भी रिलेटिव एरर ऐड होंगे। और हमें मैक्सिमम लेना है तो मैक्सिमम रिलेटिव एरर की अगर मैं बात करूंगा तो मुझे लेना है delta A plus delta B, ठीक है ना। सो दोनों क्वांटिटी के errors क्या हो जाएंगे, चाहे क्वांटिटी मल्टी, अ, ऐड, ऐड हो रही हो या सब्ट्रैक्ट, एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात कर रहे हैं, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन अभी डिस्कस करेंगे, एडिशन सब्ट्रैक्शन में ऐसा ही होता है। तो पहले आपने एडिशन देखा, अब आप सब्ट्रैक्शन में भी सेम ही चीज कहोगे। यहां भी अगर आपकी कोई क्वांटिटी, मान लो आपने दो टेम्परेचर मेजर किए हैं, T two minus T one आप कर रहे हो, तो delta T two plus delta T one, ये आपका कॉम्बिनेशन का एरर आएगा। मतलब क्वांटिटी चाहे ऐड हो या सब्ट्रैक्ट हो, एरर उनका मैक्सिमाइज होगा, वो ऐड हो जाएगा। Error in product and division, अगर मान लो, अगर आप ध्यान से देखो यहां कोई quantity x is equals to a plus b या a माइनस बी, तो आप बोल सकते हो यहां से delta x by x. Delta x का मतलब क्या हो गया, ये हमारा मीन एब्सोल्यूट हो गया डिवाइडेड बाई x, तो मीन एरर या फिर absolute error divided by x physical quantity, इसको हम लिख सकते हैं delta A by A plus delta B by B. यानी कि क्वांटिटी जब मल्टीप्लाई और डिवाइड में होंगी तो उनके रिलेटिव एरर नहीं ऐड हो, तो सॉरी, तो उनके मीन एरर नहीं ऐड होंगे, जो एब्सोल्यूट एरर है वो ऐड नहीं होंगे। जो आपने मीन एब्सोल्यूट एरर निकाले थे हम उसको ऐड नहीं कर रहे, हम क्या ऐड कर सकते हैं इनके फ्रैक्शनल एरर को, मतलब fractional error in x is equal to fractional error in A plus fractional error in B. चाहे क्वांटिटी ए इंटू बी लिखी हो या ए बाई बी लिखी हो, दोनों केस में ये हमारा मैक्सिमम एरर होगा, ठीक है ना। अच्छा, अब इसी को हम क्या कर सकते हैं, अगर ध्यान से देखें इसी क्वांटिटी को हम थोड़ा और अच्छे से एक्सप्रेस कर सकते हैं। मान लो अगर मेरी कोई क्वांटिटी होती x is equals to a square b cube c की पावर 4, ऐसे केस में डेल्टा x बाई x अगर आप निकालोगे तो आ जाएगा जो भी पावर a की रखी है 2 delta a by a plus 3 delta b by b plus यहां आ जाएगा 4 delta c by c. Although c नीचे है पर errors में इनको हमें ऐड करना है, पावर आगे आ जाएगी और delta a by a. Delta x by x का मतलब है fractional error in x, delta a by a का मतलब है fractional error in a, delta b by b का मतलब fractional error b and so on. आप परसेंटेज के लिए भी कह सकते हो, अगर आप दोनों साइड 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो आप ये भी कह सकते हो percentage error in x is equal to 2 times percentage error in A plus 3 times percentage error in B and so on. तो ये फॉर्मूला आप लोगों के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
इसके बाद अगर हम चर्चा करेंगे वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज, देखो ये अपने आप में एक अलग से टॉपिक है, मैं सिर्फ इसका फॉर्मूला शॉर्ट में बता दूंगा, मेजरमेंट्स तक नहीं जा पाएंगे हम इसमें, बट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दूंगा कि वर्नियर कैलिपर में जो फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं हम उसकी बात करेंगे, ठीक है ना। वर्नियर कैलिपर में आप लोगों को जनरली लीस्ट काउंट में प्रॉब्लम आती है, तो मैं सिर्फ अभी उसी का फॉर्मूला यहां बता रहा हूं। लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या है, जब आप वर्नियर कैलिपर देखते हो तो उसमें दो स्केल होते हैं, मेन स्केल और एक आपका वर्नियर स्केल। तो आप उसमें बेस्ट कोइंसाइड्स चेक करते हो सबसे पहले, है ना, ये सारी चीजें देखते हो, उससे आप जीरो एरर देखते हो। बट मैं आप लोगों को यहाँ लीस्ट काउंट की बात करूंगा। यहां आप लोगों को क्या करना है, जब भी आपको कोई वर्नियर कैलिपर दे रखा हो तो आप लोगों को क्या करना है, यहां से लीस्ट काउंट का फॉर्मूला यूज करना है। और लीस्ट काउंट का फॉर्मूला है MSD minus VSD। MSD का मतलब main scale division minus vernier scale division, ठीक है ना। तो आपको जब भी वर्नियर कैलिपर दे रखा हो तो आप उसमें चेक करो कितने मेन स्केल डिवीजन कितने वर्नियर स्केल डिवीजन से कोइंसाइड कर रहे हैं, वो सबसे जरूरी है, है ना। मान लो अगर आप ऐसे लिख रहे हो x time main scale division, ये कितना है मेरा y times vernier scale division, तो आप सबसे पहले यहां से VSD की वैल्यू निकाल लेते हो, ये हो जाता है x by y main scale division. जैसे यहां जनरली आपको ऐसे दे रखा होता है कि 10 main scale division 9 vernier scale division से कर रहे हैं, या 9 इससे 10 इससे, तो उसमें आप सबसे पहले VSD और MSD के बीच का रिलेशन निकालो और उसके बाद आप MSD माइनस VSD कर दो, ठीक है ना। सो ये हमारा लीस्ट काउंट का फॉर्मूला है वर्नियर कैलिपर के लिए। स्क्रू गेज की अगर हम बात करें, इसमें आपको एक रोटेशनल स्केल भी दिया होता है जिसको आप सर्कुलर स्केल भी कहते हो, जिसको आप घुमाते हो तो ये लीनियरली वेरी करता है, आगे पीछे मूव करता है। तो यहां जो इंपॉर्टेंट है लीस्ट काउंट निकालना है, तो यहां अगर मैं लीस्ट काउंट की बात करूं तो यहां लीस्ट काउंट का क्या फॉर्मूला है आप देख सकते हो। लीस्ट काउंट के लिए हमें करना होता है pitch divided by number of parts on circular scale. अब अगर आप बात करो सर पिच क्या होता है, पिच भी हमें नहीं पता, तो पिच का फॉर्मूला क्या होता है, अगर आप इसको ऐसे रोटेट करते हो, अगर आप इसको रोटेट करते हो तो ये बाहर की तरफ चलता है और यहां से स्टड आगे की तरफ मूव करता है। आपने ये प्रैक्टिकल स्कूल में किया होगा। सो ऐसे केस में एक रोटेशन में जितना आप आगे की तरफ मूव करोगे उसी को हम बोलते हैं पिच। यानी कि पिच का मतलब होता है distance move on linear scale, है ना। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, डिस्टेंस ऑन लीनियर स्केल जो आपको सामने नजर आ रहा है, दो स्केल है ना, एक सर्कुलर एक लीनियर है, और डिवाइडेड बाय क्या होता है नंबर ऑफ रोटेशन, तो इसको हम बोलते हैं पिच। तो सबसे पहला काम है पिच कैलकुलेट करना। एक बार आपने पिच कैलकुलेट करी, एग्जाम में हो सकता है डायरेक्ट दे दिए, हो सकता है पिच डायरेक्ट भी दे दे, हो सकता है आपको निकालनी पड़े, ऐसी इंफॉर्मेशन दे। Pitch divided by number of parts on circular scale, जितने आपको यहाँ ग्रिड्स देगा सर्कुलर स्केल में वो 0 से 100 भी हो सकते हैं, 0 से 50 भी हो सकते हैं, उससे डिवाइड करोगे तो आपका लीस्ट काउंट आ जाएगा स्क्रू गेज में। सो, मैंने अभी जो स्क्रू गेज और वर्नियर कैलिपर पढ़ाया है उसमें सिर्फ आपको लीस्ट काउंट निकालना सिखा रहा हूं अभी कि लीस्ट काउंट इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो। देखो क्वेश्चंस अलग तरीके से होते हैं, उसमें आपको ऑब्जर्वेशन के साथ क्वेश्चंस आते हैं, अभी सिर्फ ये फॉर्मूला वाला पार्ट है, ठीक है।
आगे डिस्कस करते हैं, आगे अगर हम चर्चा करते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स, ये देखने में बहुत हल्का टॉपिक लगता है पर मैंने देखा है क्वेश्चन इसके एग्जाम में बच्चे गलत करके आते हैं। मैंने प्योरली एनसीईआरटी को रिकमेंड करा है आप लोगों के लिए, क्योंकि सिग्निफिकेंट फिगर्स आप एनसीईआरटी से इसलिए करो क्योंकि हर बुक्स में कुछ ना कुछ अलग-अलग तरीके के रूल दे देता है, बट जो आपके syllabus है, कोर्स syllabus है, वो एनसीईआरटी बेस्ड है, तो ये रूल कोई डिनाई नहीं कर सकता जो एनसीईआरटी में दिया है। तो एक-एक करके मैं सारे रूल रीड करूंगा। जैसे all non zero non zero digits are significant, तो सिग्निफिकेंट फिगर्स में जो भी नॉन जीरो डिजिट्स हैं वो सारी सिग्निफिकेंट होंगी। Second, all the zeros between two non zero digits are significant no matter where the decimal point is, if at all. अगर जीरो आ रहे हैं नॉन जीरो डिजिट के बीच में, फॉर एग्जाम्पल ऐसा आ रहा है 2034.506, तो यहां सभी के पास सिग्निफिकेंट फिगर है, है ना, इसके पास सभी के पास सिग्निफिकेंट फिगर है। जीरो दो नॉन, अ, अ, दो सिग्निफिकेंट फिगर्स के बीच में सिग्निफिकेंट ही काउंट होता है। If the number is less than 1, अगर नंबर 1 से छोटा है, the zero on the right side of the decimal but left to the first non zero digit are not significant. For example देखो इसने पूरा समझाया है, अगर आप ध्यान से देख रहे हो ये नंबर 0 से छोटा है, है ना, ये नंबर 0 से छोटा है। इन दिस केस यहां से अगर मैं इनको अंडरलाइन कर दूं तो इनका सिग्निफिकेंस नहीं होगा, इस वाले जीरो का होगा पर इसका नहीं होगा, तो इसका सिग्निफिकेंस नहीं होगा। The terminal or trailing zero in a number without a decimal point are not significant, ठीक है ना, they are not significant. तो इसका एग्जाम्पल नीचे दिया है, आप 123 मीटर को 12300 सेंटीमीटर भी लिख सकते हो, मिलीमीटर में भी लिख सकते हो, बट इससे सिग्निफिकेंस नहीं बढ़ेगा। आप एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में जाओगे तो नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स नहीं बढ़ेगी, ठीक है ना। यहां 3 है तो यहां भी 3 रहेगी, यानी कि इन दोनों डिजिट्स का सिग्निफिकेंस नहीं होगा। कोई डेसिमल नहीं लगा तो इनका सिग्निफिकेंस नहीं होगा। The trailing zero in a number with a decimal points are significant. देखो अब ध्यान से, यहां इन दोनों जीरो का सिग्निफिकेंस है क्योंकि यहां आपका डेसिमल के बाद आ रहा है, डेसिमल के बाद जो ये जीरो है इनका सिग्निफिकेंस है, बट यहां 6 से पहले कोई होता उसका सिग्निफिकेंस नहीं होता। तो ये भी चीज बड़े ध्यान से देखने वाली है। ओके, अच्छा, for a number greater than 1 without any decimal the trailing zeros are not significant. तो ये मैंने पहले भी बताया था, डेसिमल नहीं लगा तो फिर उसका सिग्निफिकेंट नहीं होता। ये दोनों पॉइंट्स अगर आप ध्यान से देखो, ये रिपीटेशन पे है, ये वही है जो मैंने आपको बताया है। For a number with decimal significance है, अगर डेसिमल नहीं है तो सिग्निफिकेंस नहीं है, ठीक है। अब इसके अलावा क्या होता है, एक बार तो सिग्निफिकेंट फिगर्स काउंट करने को आपको दे देता है, फिर आप लोगों को ना एक सिंपल सा क्वेश्चन दे देता है जिसमें मल्टीप्लीकेशन, डिवीजन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन करना होता है, पर फाइनल आंसर सिग्निफिकेंट फिगर्स में एक्सप्रेस करना होता है। जैसे कि अगर हम ध्यान से देखें, यहां उसने बोला है मल्टीप्लीकेशन डिवीजन में क्या होगा। जैसे आप देखो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम।
अगर आप मास में देखो तो one two three four, four significant figure है और वॉल्यूम में थ्री है। अगर आप इन दोनों को डिवाइड करोगे तो आपकी जो भी वैल्यू आएगी उसमें आपके पास तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स होने चाहिए। कितने होने चाहिए? तीन। और इसके लिए हम राउंड ऑफ करेंगे। राउंड ऑफ का भी आप लोगों को याद होगा, आप लोगों ने रूल पढ़ा हुआ होता है राउंड ऑफ, ये आपने केमिस्ट्री में भी पढ़े हैं और physics में भी पढ़े हैं। राउंड ऑफ में भी अगर आप कोई नंबर कर रहे हो टू थ्री फाइव सिक्स, मान लो आप ऐसे राउंड ऑफ कर रहे हो किसी नंबर को पॉइंट सिक्स सेवन एट ऐसे कुछ नंबर है, अगर आपका ये नंबर फाइव से बड़ा है तो इसको राउंड ऑफ करोगे और यहाँ वन से इसको बढ़ा दोगे। अगर यहाँ ऐसा होता सिक्स सेवन एट फोर तो इसको राउंड ऑफ करते और एट को सेम रहने देते, है ना। अगर एट के बाद वाला नंबर फाइव से बड़ा है तो उसको नाइन कर दोगे, एट के बाद वाला नंबर फाइव से छोटा है तो एट ही रहने दोगे। तो अगर आप राउंड ऑफ कर रहे हो, एक डेसिमल आगे नंबर ले जा रहे हो, यहाँ जीरो लिख रहे हो, तो आप राउंड ऑफ में ये याद रखना। बट अगर आप बोलो कि सर अगर ऐसा है six seven eight five, five पे क्या करेंगे, अगर मान लो ऐसे डेसिमल के बाद सिक्स सेवन एट फाइव, अगर यहाँ फाइव लगा हुआ है तो आप लोगों को याद रखना एक रूल होता है, इसको हमेशा आपको इवन बनाना होता है, है ना, इसको हमेशा इवन बनाना होता है। ये ऑलरेडी इवन है तो फाइव को राउंड ऑफ करोगे तो यहाँ एट रहने दोगे। बट अगर ऐसा होता zero point six seven eight five, या ऐसा लिखा होता जीरो पॉइंट सिक्स सेवन एट की जगह कुछ और नंबर अगर हम चूज कर लेते हैं, लेटेस्ट से मैंने बोला कि अब नंबर थोड़ा सा बदल देते हैं, यहाँ नंबर कोई और चूज कर लेते हैं zero point six seven seven five. अब अगर आप फाइव को राउंड ऑफ करोगे तो सेवन क्या बन जाएगा आपका इवन, यानी कि आप इसको राउंड ऑफ करके zero point six seven eight लिखोगे। तो फाइव का रूल ये है, फाइव से पहले इवन लगाए या ऑड, ये डिपेंड करता है। अगर तो इवन लगाए तो छोड़ दो, ऑड लगाए तो उसको इवन बढ़ा दो वन से बढ़ा के, ठीक है ना। और अगर आपको ये तो पता ही है फाइव से बड़े वाला रूल तो सबको पता है, ठीक है। सो यहां से भी आप लोग क्या करोगे, पहले इन दोनों क्वांटिटी को डिवाइड करोगे, उसके बाद जो नंबर आएगा उसको तीन डिजिट्स तक राउंड ऑफ करोगे। ये डिवीजन का रूल है। डिवीजन में जहां मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स होते हैं आंसर उसमें एक्सप्रेस करते हैं। इस पे चार थे, इस पे तीन थे, तो आंसर थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स में आएगा। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ेंगे, एडिशन सब्ट्रैक्शन में ये नहीं देखते मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स, उसमें देखते हैं डेसिमल के बाद जो सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर्स है उसमें फाइनल आंसर एक्सप्रेस करें। समझने के लिए मैंने यहाँ क्वांटिटीज ले ली, ये सब एनसीईआरटी के एग्जाम्पल है। Four three six point three two, इसमें पांच सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। डबल टू सेवन पॉइंट टू, इसमें फोर है। जीरो पॉइंट थ्री जीरो वन, इसमें तीन है, है ना, देख सकते हो। अगर आप इन सभी क्वांटिटीज को ऐड कर रहे हो तो उसने बोला इन सभी को ऐड करके ये आया। अब इसमें जो आंसर है वो मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स में एक्सप्रेस नहीं करना, यहां जो भी आपका आंसर आएगा वो डेसिमल के बाद जहां मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे उसमें होगा। यहां डेसिमल के बाद एक है, यहां डेसिमल के बाद तीन सिग्निफिकेंट्स है, यहां डेसिमल के बाद दो सिग्निफिकेंट है। देखो यहां टू है, यहां वन है, यहां थ्री है। तो फाइनल आंसर में डेसिमल के बाद सिर्फ एक सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए। तो अब आपको इसको राउंड ऑफ करना है। अगर आप देखो वन को राउंड ऑफ करोगे तो टू ही आएगा, टू को राउंड ऑफ करोगे तो एट ही आएगा, क्योंकि ये दोनों नंबर फाइव से छोटे हैं। तो final answer double six three point eight gram आपका आ जाएगा। तो ये हमारा एडिशन का रूल हो जाएगा।
सो ओवरऑल जो आज मैंने आप लोगों के साथ चर्चा की है, मैंने आप लोगों को कुछ फॉर्मूलाज बताए हैं, कुछ मेथड्स बताए हैं, बट आप लोगों का अब जो काम है अगला वो है इस चैप्टर को उठाओ, पिक करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को एनालाइज करो कि कैसे उन क्वेश्चन पे जा सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट रिलेशन है वो हम लोगों ने यहाँ मेंशन कर दी है, चाहे वो राउंड ऑफ हो, सिग्निफिकेंट फिगर हो, यूनिट DIMENSION हो, या फिर आप लोगों के लिए किसी का लीस्ट काउंट निकालना हो। और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मुझे लगता है इस बार आप लोगों में आ सकता है वो परसेंटेज एरर से आ सकता है। सो आप तैयार रहो, वैसे वाले क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहना, मैक्सिमम क्वेश्चन उस तरीके की प्रैक्टिस आप कर लेना। और I wish all the very best for your preparation. अब मैं आप लोगों के सामने से यहां से चला जाता हूं, अलविदा कहता हूं, दोबारा मिलूंगा आप लोगों को अगले session में और इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज के साथ। Bye bye everyone, take care, see you soon.